जैहिंद नमस्कार मेरे से शेर नियों लाटो लाडलियों स्वागत आप सभी का अपनी यूटूब चैनल कमांडो पीड़ में दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेसली ऐसे सीजीडी की फाइनल कटोप को लेकर है क्योंकि बहुत सारे जो बच्चे हैं वो कमेंट्स कर रहे है की सरफ फाइनल मेरे कितने इक बढ़ सकती जैसे कुछ बच्चों की जो नमबर है वो मान की चलिए कि अभी फृजिवडिकल का पर आई उसके बाद में फिर आपको मेरे इसके बीच मेरे लिष्टं ओर लगना है जैसे फृजिक मैरे लिए लिए आनी है और फिर एक फइनल का टोप आनी है तो फाइनल का टोप कितनी जा सकती है फीजिकल में कितने बच्चे क्वालिफाई होते हैं यह इसके बाद में कितना गुणा पास किया जाएंगे और वो किस आधार पर लिस्टे बनेगी यह पूरा का पूरा जो वीडियो है पूरा डिटेल में मैं आपको बत होती है राज्ये के इस तरफे किस के इस तरफे राज्ये के इस तरफे सबसे पहला जो आरक्षन जुनता है इसमें वह जुरता है राज्ये राज्ये के बाद में अगला जुरता है वह जिरता है जिला जैसे राज्ये कैसे जैसे हर एक राज्ये के आपको पता अलग मेरिट होती है, फिर जिले की आदार पर तीन भागों में बाठा गया, वो तीनों की अलग जनरल, नकसल और बोडर है, इनकी मेरीट अलग बनती है अब जिलो में भी एक पंगा है क्या पंगा है? देखिए जितने भी जो जिले हैं उन जिलो में भी ये होता है कि अलग अलग अधारित जैसे जनरल केटेगरी अलग अलग भागों में बाटी गई है पहली यूर यानि जनरल केटेगरी फिर OBC जिलों में फिर SC ST और जो नहीं केटेगरी एड की है EWS ठीक है इसमें भी पांच केटेगरी हो गई है अब इन केटेगरीों में भी एक आरक्षन और जुड़ता है लाटनों वो आरक्षन कौन सा है वो आरक्षन है गर्स के लिए अलग और बोईज के लिए अलग अब जो कोटोब बनती हैं उसमें इतने पड़ाव होते हैं यानि सबसे पहले राज्य के अदार पर शिटें फीर राज्य के जो शिटें होती हैं और जिल्लै के आधार भी होती है तुटनल जिल्लों के इतनी शिटें हैं लिए घर जलू के इतनी शिटें और जनल गने अफ्की सम्झानल होती है प 기— क्ट जार Cent से हो प्लस दस चली जाएगी इससे क्या मतलब है ये किसकी चली जाएगी प्लस एक प्लस दस क्योंकि अलग-अलग केटेग्री वाइज अलग-अलग कटोप आएगी है तो निश्य यह आप सभी इसको जानते हैं पर मतलब डिविजन होती है जो कटोफ एसे जीडिगी वो इतने पड़ाओं में फस्ती अभी कुछ बच्चे से हैं जिनके नंबर कम लेकर लिस्ट में नाम है मैं आपको बता दो ऐसा कई बार फाइनल मेरिट लिस्ट में भी हो जाता है अब आप बोलोगे सर फाइनल मेरिट है ठीक है तो उन दोनों में जो कमपिटिशन होता है तो एज के आदारित भी दे देते हैं और ए भाग और भी भाग के आदारित भी दे देते हैं तो मान के सलिए कि 170 कटोफ लगी है किसी के 100 गुंशितर पॉइंट पांच बर भी सेलेक्शन हो जाता है ऐसा हुआ है मैं Не 246 पोश्ट की किसमे जैनरल लिस्टीक में बात करेंगर हम नक्सल की किसकी बात करें नक्सल के अगर बात करें तो नक्स लिष्टी के लिए 7,299 पोस्ट आईए और बूर्डरे रिया के हम बात करें तो उसके आईए 11,194 पोस्ट ये टोटल पोस्ट ओव वेकेंसी अभी आईए ठीक है अब इसमें पास कितना किया गया है आप सब अगर धान से देखोगे तो पास किया गया है 3,24,000 जबकि अगर इसका 8 गुना किया जाए कितना गुना किया जाए लाड़ लो 8 गुना किया जाए तो लगबग 3,35,000 और सम्तिंग कुछ वेकेंसी पास होनी चाहिए थी अगर 8 गुना तो 8 गुना से भी कम पास किया गया है 8 गुना से भी कम पास किया गया है पूरा पूरा 8 गुना भी पास नहीं किया गया है ये दान रखेगा पूरा 8 गुना भी पास नहीं किया गया है जबकि 8 गुना पास होना चाहिए अगर आठ गुणा पास होता तो लगबग 3,35,000 के आज पास वेकेंसी पोस्ट और वेकेंसी इसकी आठ गुणा होती है इतनी पास होनी थी लेकिन हुई है 3,24,508 पोस्ट पर ही बच्चों को कौलिफाई दिया है ठीक है अब देखिए अगर बात करें कि जैनल केटेगरी में लड़कों की मेरिट कितनी जा सकती है तो पहले आप इस बात को समझें कि जो 3,24,000 बच्चे हैं जो यह जो 3,24,000 जो बच्चे हैं इनमेंस से मैं आपको बता दूँ 24,000 बच्चे ऐसे होंगे जो फिजिकल के लिए जाएंगे ही नहीं जहां रखना है यहां खड़े या उन्होंने पेपर प्रेक्टिस के अदार पर दे दिया या कम एज के कारण उन्होंने पेपर देखके देखा या ज्यादा एज के कारण उन्होंने सिर्फ पेपर देखके देखा है या कुछ बच्चों का CGL में सेलेक्शन हो गया हो या उस CGL के तयारी कर रहे हो तो बच्चे लगभग तीन लाख कि तीन लाख या स्पास बच्चे पेपर देने जाएंगे इसमें जो फेल का रेशियो रहता है लो थोड़ा सा कम रहता है लेकिन हाँ फिर भी आप यह मान के चलिए कि लगभग इनिमें से कि पचास हजार से लेकर कि 75,000 तक बच्चे फेल हो जाएंगे रनिंग में कुछ रनिंग में छट जाएंगे कुछ हाइट में छट जाएंगे कुछ चेस्ट मेजरमेंट में छट जाएंगे 50,000 से लेकर 45,000 बच्चे हैं उन्में से जिसे कुछ रंडिंग क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि 5 किलो मेंटर रंडिंग 24 मिनिटर का समय नहीं कर पाते हैं बहुत सारे बच्चे ठीक है हमने भी देखे हैं हमारे केडमे में कुछ पांच किलोमेंटर नहीं कर पाएंगे कुछ जो हीड का मेजरमेंट है कि वो क्वालिफाइञ नहीं होंगे तो यह बच्चे भी फिर नहीं जा पाइग अब बच्चे कितने बच्चे बड़े बग लग बग मान के चलीए 2,25 लाग पचीछ जार बच्छे इतने बच्चे फिजिगल क्वालिफाई होके कटोफ के लिए जाएंगे ठीक है अब इन बच्चों में से कितना गुणा लिया जाएगा इन बच्चों में से इनका तीन गुणा लिया जाएगा अगर इनको जोड़ा जाए तो लगबग यह मान के चलिए कि 25,000, 7,000, 32,000, 33,000 यहने चमालीच जार के आसपास है तो चमालीच जार का तीन गुणा कर लिजिए 12 हाथ का एक बारा और तेरा लगबग एक लाग बतीस जार यहने इन में से 50 परसेंट बच्चे क्वालिफाई हो जाएंगे किसके लिए मेडिकल के लिए यहने इन बच्चों में से 50 दो से तीन नंबर या तीन से चार रंग उच्छाल मार सकती है मेडिकल के लिए वो डिपेंड करेगा कि आप कौन से स्ट्रेट से हो अब आप इन ही में मान लेके चलिए अगर आप असम से हैं बियार से हैं बियार तो नहीं असम मनिपूर मेगाले मिजोरम 36 गर उडिशा ज करेगी ना वो दो से तीन ही करेगी लेकिन वहीं आप राजस्तान से हैं यूपी से हैं हरियाना से हैं या अपना दिल्ली से हैं मद्य प्रदेश से हैं बियार से हैं उत्राकन से हैं हिमाचल प्रदेश से हैं तो इन जो जिले हैं ये जो राज्ये हैं इन राज्यों में कटो और उपपर रंक जा सकते हैं लेकिन हाँ चार मानके चलिए कि मेडिकल के लिए जा सकते हैं चार अंक तक अब मैं आ पो दूँ चार से उपड़ जाने के पीछे बहुत सारे बच्छे समझ नहीं पा रहे हैं कि सर्चार चारं को बढ़ती है क्या बेटा इस बार जो चारंक है कि यह तर पर 2 interfeter 1 ने ट्यूसन थे इन भी गय conveni है कि इस निवारे अ क्यूसन मतलब इसका मतलब क्या अब गई गई थे क्यूशन के आदार पर दोज घई गई अब बात करें नक्सल एरिया तो नक्सल एरिया से ज्यादा कटोप नहीं बढ़ती है जिन भी बच्छों के दो से चार अंक फलस है वो मेडिकल एक वालिफाय हो सकता है इसलिए उनको रणिंग बहुत अच्छे से करनी है बोर्डर एरिया से मैं आपको बता दूं एस्टी केटेगरी एस्ट इन डोनों में जो कटोब आप अबरस उब्स होता है तो नुमों के चली के चलिए जैMA के लड़कियों की बचेडियों बता दूं रचे तावी बच्छों केसी है 318 पोस्ट की वेकेंश है जेनरल दिस्टिक से नेक्सलिस्टिक से है बेटा आट सो इठ्यानमा पोस्ट और बोर्डर दिस्टिक से है तेरा सो शाट पोस्ट तो सर्फ लड़कियों की कितनी कटोप जा सकते मैं आपको पिछली वेकेंश के अगर कुछ आंकड़े तो 2021 में जो सां कम जाती है क्योंकि अभी जैसे कि कितनी लड़कियां पास किए गई है तालिस हिजार त्षियालिस जबकि इनका आठ गुना किया जाए इतना गुना के जाए बैटा आठ गुना तो लगबक 45,000 पूछ पद होते हैं जबकि 40,000 पास किए गए इसका मतलब क्या है कि लग आठ गुकि जो लड़के कही ने कहीं जीवन में जैसे मान के लोगे बच्पन से इसे गेम खेंते हैं जैसे किर्गेट हो गया फुटबोल हो गया जिसमें भागदोर का काम रहता है इसलिए उनका मेंटेनल सरी का थोड़ा बहुत रहता है लड़कियां इसे गेम पसंद नह पर जा सकती है तो बहुत कम चांस है कि जनरल केटेगरी एक तो जो जनरल इस्टिक है और उसे ओबीसी इन दो केटेगरियों में हो सकता कि दो नमबर ये चार नमर प्लस जाए बाकी जो केटेगरी है सी एस्टी और इड़बुल उसमें बिल्कुल भी जंप नहीं करेगी मा मैं आपको बता दूँ लगबग 4000 के आज पास जो लड़की हैं 10 परसेंट वो तो अनुपस्तित रहेगी आप जब फिजिगल देने जाओगे तब देख लेना ठीक है 2018 वाले जो वेकेंशी थी उसमें में भी फिजिगल बोर्ड में था तो मुझे पता है 10 परसेंट बचिया है इनमें से जो क्वालिफाई हो पाईगी न वो 25,000 बच्चे ही हो पाईगी या उससे भी कम या मोटा मोट 25,000 मार ले 25,000 बच्चिया है इसका तीन गुणा पास किया जाएगा तो लगबग 500 पोस्ट होती है इनका मिला के तो तीन गुणा का मतलब हो गया 15,16,000 त तो 16,000 के आस पास बचिया क्वालिफाई होगी और ये बाकी बच्चिया 7 से 8,000 बच्चिया है वो छेटेगी ठीक है 7,000 बच्चिया क्या हो जाेगी बाहर हो जाएगी इसके समय मेडिकल के बाद में मेडिकल के बाद में जो कटो पाएगी उसमें वो फाइनल मेट के लिए जाएंगे ठीक है फाइनल मेट मेट में जाते जाते इन तीन में से एक शीट पकी होगी अब लड़कियों को मैं बता दू जरूर नहीं कि पंदरह जार बच्चीय मेडिकल में क्वालिफाई हो तो वह स बहुत अच्छी प्रेक्टिस करें और आप कोशिज करें इस बार आपके पास में बहुत अच्छा उसर है क्योंकि अगर आपका नाम आया तो मान के चलिए कि आप 40,000 बच्चों में हैं और 40,000 आठ गुना भी नहीं है ठीक है तो जो फेल होगी मानलो बढ़ेंग की लिखे अब फेल होग सकती है जिनके नंबर अच्छे हो आपको बहुत गोल्डन है ये चांस इसको छोड़ना नहीं है बड़िया से मैनत करना है लोंग रणिंग करना है अभी भी समय है 10 12 15 दिन का लोंग रणिंग करिए बड़िया से और नहीं तो आप अकेड़ी में आके भी त् जूर जम्प करेगी जिसके जनरल रिष्टी के जनरल और अबी सी के टेकरी नक्सल और बोर्डर एरिया की फाइनल का टोप भी ज्यादा जम्प नहीं करेगी तो आई ये बच्चियां तो बिल्कुल बेख फिकर होके बस आपका टार्गेट यह होना चाहिए कि मैं जैसे त जै भारत अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए शेर करिए